झारखंड की राजधानी रांची में AsianWomenHockeyChampionship ट्रॉफी का आयोजन होने जा रहा है। सत्ताईस अक्टूबर से पाँच नवंबर तक प्रतियोगिता का आयोजन होगा। छह देशों की टीमें प्रतियोगिता में भाग लेंगी। इसी को लेकर राजधानी रांची के मोराबादी स्थित हॉकी स्टेडियम में अनावरण कार्यक्रम का लोगों का अनावरण कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस कार्यक्रम में झारखंड सरकार के खेल मंत्री सहित खेल विभाग के पदाधिकारी भी उपस्थित रहे। इस दौरान हॉकी झारखंड झारखंड हॉकी के अध्यक्ष और खेल विभाग के निदेशक ने एम ओ यू पर हस्ताक्षर भी किए। रांची में हो रहे इस टूर्नामेंट के लिए खेल विभाग की ओर से दस करोड़ की राशि का चेक खेल मंत्री ने HockeyIndia के अध्यक्ष को सौंपा। साथ ही इस टूर्नामेंट का आधिकारिक ऐलान भी कर दिया गया। कार्यक्रम में उपस्थित झारखंड के खेल मंत्री हफीजुल अंसारी ने कहा कि यह आयोजन भारत में पहली बार होने जा रहा है और इसकी मेजबानी झारखंड को मिला है। इस अवसर पर HockeyIndia के अध्यक्ष दिलीप तिर्की ने कहा कि झारखंड शुरू से ही कई अंतर्राष्ट्रीय हॉकी खिलाड़ी दिए हैं और आज पुरुष से ज्यादा महिला खिलाड़ी अच्छा खेल रहे हैं।
ऐतिहासिक दिन है कि माननीय हेमंत सोरेन जी मुख्यमंत्री झारखंड सरकार के प्रयास से और हॉकी संघ के प्रयास से यहाँ झारखंड को मेजबानी करने को का मौका मिला और पहली बार भारत में पहली बार हॉकी इंटरनेशनल खेल होने जा रहा है और मेजबानी का।